नमस्कार दोस्तों, mppsc prelims के test series को कंटिन्यू रखते हुए अभी तक हमने टोटल 21 क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर लिए हैं। आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 22 डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी को इस वीडियो का पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन करें। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। तो चलिए पहले सवाल के साथ आज के हमारे वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहले सवाल में पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन उन भारतीयों में से नहीं था जिन्हें लॉर्ड कैनिंग ने 1862 में विधान परिषद में मनोनीत किया था। तो देखो इसमें जो है ना, जो हमारा ऑप्शन सी है ये इसमें शामिल नहीं थे सैयद अहमद खान। बाकी के आपको बनारस के राजा, पटियाला के राजा और सर दिनकर राव, इन तीनों को जो है लॉर्ड कैनिंग ने मनोनीत किया था। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा पहले क्वेश्चन का सी। क्वेश्चन नंबर टू इसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटन स्थल पचमढ़ी में नहीं है। तो देखो पचमढ़ी जो है ना ये होशंगाबाद ज़िले में आपको देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश का जो है एकमात्र हिली स्टेशन देखने को मिलता है ये। तो यहाँ पे अप्सरा की गुफाएं हैं, भीम कोठरी भी देखने को मिलेगी, बेगम पैलेस भी देखने को मिलेगा, मगर मदन महल जो है ये आपको पचमढ़ी में देखने को नहीं मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा जबलपुर में। तो सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये हो जाएगा हमारा डी। क्वेश्चन नंबर थ्री इसमें पूछा है कि मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी। Madhya Pradesh lake protection authority was established in which of the following year. तो ये कब स्टैब्लिश करी गई है? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी। तो 2004 में जो है मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इस टाइप के क्वेश्चन mppsc में डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं, हमें आइडिया नहीं होता कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। Question number four, which of the following country does not lie in the Balkan peninsula. तो निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो बाल्कन प्रायद्वीप में नहीं है, ये हमें बताना है। तो देखो फ्रेंड्स इसमें कोसोवो आपको देखने को मिलेगा, सर्बिया भी देखने को मिलेगा, मैसिडोनिया भी देखने को मिल जाएगा, बट इटली जो है ये आपको बाल्कन प्रायद्वीप में देखने को नहीं मिलेगा। तो यही हमारा एग्जैक्टली करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव इसमें पूछा है कि मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो देखते हैं इसे हम। तो पहले स्टेटमेंट में बोला है वे 2013 में गुजरात विधानसभा के उपाध्यक्ष चुने गए थे। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे एक मिनट, ये स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो जाएगा क्योंकि 2013 में ये गुजरात विधानसभा के उपाध्यक्ष चुने गए थे, बिल्कुल ये करेक्ट आंसर है। उसके बाद उन्हें 2020 में मध्य प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त किया गया था, ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है गलत स्टेटमेंट का चयन करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, केवल दो, तो गलत स्टेटमेंट हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला सवाल हम देखते हैं, इसमें बोला है कंसीडर द फॉलोइंग. तो प्रेसिडेंट रूल दिया हुआ है, नेशनल इमरजेंसी दी हुई है और मार्शल रूल दिया हुआ है। इसमें बोला है उपरोक्त में से किस विशेष परिस्थिति का भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर प्रभाव पड़ता है। तो देखो कौन-कौन सी विशेष परिस्थितियां हैं, तो एक तो नेशनल इमरजेंसी में और दूसरा है मार्शल रूल में। तो इसमें क्या होता है कि जो फंडामेंटल राइट्स है ना, इस पर इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवन में पूछा है निम्नलिखित में से क्या रैखिक बल के संरक्षण के आधार पर कार्य करता है। Which of the following works on the basis of conservation of linear momentum. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स रॉकेट। तो रॉकेट जो है वो किस पर वर्क करता है, तो लीनियर मोमेंटम का जो कंजर्वेशन है ना उस पर। अगला सवाल है, इसमें बोला है फ्रेंड्स कि आ, हाल ही में वोस्टॉक 22 चर्चा में था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो वोस्टॉक 22 का सबसे अच्छा वर्णन करता है। तो देखो इसका हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी। तो रूस द्वारा आयोजित युद्ध अभ्यास जिसमें चीनी और भारतीय सशस्त्र बल शामिल थे, तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा सी। अगला सवाल हम देखते हैं, इसमें बोला है फ्रेंड्स कि पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है। तो देखो पीडीएफ ये कंप्यूटर से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी है, तो आप सभी को पता है कंप्यूटर के भी सवाल इसमें पूछे जाते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। तो option A is the right answer. Question number ten, which is not the regional bench of sitting of the national green tribunal. तो देखो राष्ट्रीय हरित अधिकरण जो है ना, इसकी बैठक की कौन सी क्षेत्रीय पीठ नहीं है, ये हमें बताना है। तो देखो ये आपको भोपाल में देखने को मिलेगा, ये चेन्नई में भी देखने को मिल जाता है, इसके साथ साथ जो है ये आपको और कहाँ मिलेगा, तो पुणे में भी मिल जाएगा, दिल्ली में भी मिल जाएगा और कोलकाता में भी मिल जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी जो है इसका गलत आंसर हो जाएगा, बेंगलोर में इसकी कोई भी रीजनल ऑफिस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें पूछा है आधुनिक भारतीय इतिहास के संबंध में ब्लैक होल प्रकरण निम्नलिखित में से किस, किस युद्ध का कारण बना था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, जो प्लासी का बैटल है ना, बैटल ऑफ प्लासी, इसमें आपको ब्लैक होल से रिलेटेड घटना देखने को मिलेगी। अगला सवाल देखते हैं, बोला है भावी रक्षक देश के is the main work of which poet. तो देखो भावी रक्षक देश के किस कवि की प्रमुख रचना है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का हमारा सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बाल कवि बैरागी। तो बाल कवि Bairagi is the right answer. अगला सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें पूछा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष में की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारा सही आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी वन में, तो B is the right answer. अगला सवाल है which of the following is an example of plutonic igneous rock. तो प्लूटोनिक इग्नियस रॉक का हमें उदाहरण बताना है, तो इसमें से कौन सा हो जाएगा सही आंसर, ये हो जाएगा हमारा ग्रेनाइट। तो ग्रेनाइट जो है वो प्लूटोनिक इग्नियस रॉक है।
अगला सवाल है, how many times president rule has been imposed in Madhya Pradesh. तो देखो मध्य प्रदेश में ना तीन बार जो है प्रेसिडेंट रूल लगाया गया है, तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। तो फिफ्टींथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी, मतलब तीन बार। तीन बार जो है हमारे यहाँ प्रेसिडेंट रूल लगाया गया है। आप लोग बताइएगा कि प्रेसिडेंट रूल जो है कब कब लगाया गया है। अगला सवाल है, बोला है कि भारत के शासन में एक प्रतिनिधि और लोकप्रिय तत्व को पेश करने का पहला प्रयास जो है किसके द्वारा किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा friends Indian council act of 1861। तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 के द्वारा जो है popular element in the governance को जो है इंट्रोड्यूस किया गया था। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि एक बड़ा हिमखंड तल से पिघलता है लेकिन शिखर से नहीं, क्योंकि? तो इसका रीज़न क्या है ये हमें बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा तल पर जो है उच्च दबाव बर्फ़ के गलनांक को कम करता है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स, इसमें पूछा है कि मध्य प्रदेश का पहला संवैधानिक पार्क जो है मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो देखो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और करंट अफेयर्स का ये सवाल है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? देवास। तो Dewas is the right answer. तो देवास में जो है मध्य प्रदेश का पहला संवैधानिक पार्क स्थापित किया जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 19, समाज की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सरकार की क्षमता के सुधार के लिए सूचना प्रौद्योगिकी मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। तो इसे किस रूप में जाना जाता है? तो इसे ई गवर्नेंस के रूप में जाना जाता है। ठीक है, ई गवर्नेंस और ई गवर्नेंस की बात आई है तो मध्य प्रदेश की जो रैंक है ना ई गवर्नेंस इंडेक्स में ये नंबर वन पे है। अगला सवाल है ऑन which date UPSC मतलब union public service commission given a constitutional status. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ये है 26 जनवरी 1950 is the right answer. अगला सवाल है the Kohinoor diamond was first found in which of the following kingdom. तो देखो ये कहाँ पर पाया गया था? तो ये काकतीय किंगडम में पाया गया था सबसे पहली बार। अगला सवाल जो है उसमें पूछा है मध्य प्रदेश में मिले खोह अभिलेख से हमें निम्नलिखित में से किस वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है? तो जो खोह अभिलेख है ये परिव्राजक से संबंधित है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला सवाल देखते हैं, बोला है which soil is formed from the basalt rock. तो बेसाल्ट रॉक से जो है कौन सी सॉइल बनती है ये हमें बताना है। तो फ्रेंड्स 23 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा नन ऑफ this. अब ये नन ऑफ this क्यों होगा? क्योंकि जो ब्लैक सॉइल है ना वो बनती है बेसाल्टिक रॉक से, इसलिए हमारे पास ऑप्शन है नहीं, तो हमारा नन ऑफ these answer जो है वो करेक्ट होगा। Question number 24, which which one of the following pairs of oceans current meet each other near the Newfoundland. तो देखो न्यू फाउंडलैंड के पास में जो है इनमें से कौन से करंट मिलते हैं आपस में ये हमें बताना है। तो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर करंट। ठीक है, तो गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर करंट जो है ये आपस में मिलते हैं। अब आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि mppsc की तर्ज पे ही ये जो पेपर है ना ये बनाया गया है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। अगला सवाल है who was the governor of Madhya Pradesh when the policy of LPG was implemented in India. LPG की पॉलिसी का मतलब होता है Liberalisation, privatisation and globalisation. ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा 25 का, ये हो जाएगा कुंवर महमूद अली खान। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा की संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे? तो यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी के अध्यक्ष जो है वो कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, है ना, Pandit Jawaharlal Nehru is the right answer. अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है which of the following is not true about the ecosystem. तो इकोसिस्टम से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट इसमें से गलत है ये हमको बताना है। तो देखो, it consist of both the inorganic and biotic component, ये स्टेटमेंट सही है, मतलब यहाँ पे बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट दोनों ही मिलते हैं। ठीक है, it has its own productivity, ये स्टेटमेंट भी सही है। It is a closed system, तो ये गलत हो जाएगा, ये ओपन सिस्टम होता है और यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, हाल ही में खबरों में रहा प्रोजेक्ट 75 भारतीय सशस्त्र बलों की किस शाखा से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 28 का हमारा भारतीय नौसेना से संबंधित है। ठीक है, तो प्रोजेक्ट 75 जो है ना वो इंडिया और फ्रांस से रिलेटेड है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, है ना। इसमें इंडिया और फ्रांस मिलकर के सबमरीन वगैरह बना रहे हैं। अगला सवाल है, which one of the following would not harm your computer. तो देखो कंप्यूटर को इनमें से कौन सा जो है वो नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो देखो क्या क्या नहीं पहुंचाएगा, तो ये रैंसमवेयर तो पहुंचाता है, ट्रोजन भी पहुंचाता है, प्रॉक्सी सर्वर भी पहुंचाता है, रूट किट पहुंचाएगा क्या? तो इसका रूट किट भी पहुंचाएगा, प्रॉक्सी सर्वर जो है ये नुकसान नहीं पहुंचाएगा, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये सारे के सारे आपको वायरस देखने को मिलेंगे, ट्रोजन वायरस है, रैंसमवेयर भी एक प्रकार का वायरस ही है, है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन भारत में चुनाव प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो देखो कौन सी भारत में चुनाव प्रणाली की विशेषता नहीं है ये हमको बताना है। तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज तो है, सीक्रेट वोटिंग भी होती है, उसके बाद जो है reservation of seats in the legislature for the members of S C and S T, ये स्टेटमेंट भी सही है। कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम नहीं है हमारे यहाँ पे, ठीक है। कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम जो है वर्ष 1909 में लाया गया था, है ना, आप लोगों ने पढ़ा ही होगा अगर इतिहास आप लोगों ने पढ़ा है तो। अगला सवाल है question number thirty one, who of the following can be considered to be the first law minister of India. तो देखो पहले लॉ मिनिस्टर जो है वो कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा टी बी मैकॉले। ठीक है, तो टी बी मैकॉले जो है ये first law minister of India थे। अगला सवाल है, सोनमुदा नामक स्थान मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये अमरकंटक में स्थित है क्या? तो क्या स्टेटमेंट सही हो जाएगा हमारा? बिल्कुल, Amarkantak is the right answer. तो सोनमुदा जो है ये आपको अमरकंटक में देखने को मिलेगा, और अमरकंटक आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो अनूपपुर में। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस वर्ष मध्य प्रदेश राज्य बांस मिशन शुरू किया गया था? तो मध्य प्रदेश में जो बाम्बू मिशन है ये कब से लॉन्च किया गया है? तो 33 का हमारा सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स सी, मतलब 2013 से जो है बाम्बू मिशन को मध्य प्रदेश में लॉन्च किया गया है। अगला सवाल देखते हैं, इसमें अल नीनो से रिलेटेड सवाल पूछा गया है, तो अल नीनो के बारे में हमको बताना है। तो देखो अल नीनो क्या है, तो ये एक प्रकार का वार्म करंट है in the Pacific Ocean flowing near the coast of Peru. तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश विधानसभा के दूसरे नेता प्रतिपक्ष थे? तो देखो अब इस टाइप के सवाल भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंद्र प्रताप तिवारी। तो 35 का सही आंसर क्या हो जाएगा? चंद्र प्रताप तिवारी। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा सी। अगला सवाल देखते हैं, Indian constitution declares India a secular state, इसका मतलब क्या होता है ये हमको बताना है। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन। तो राज्य धर्म को नागरिक का निजी मामला मानता है और इस आधार पर भेदभाव नहीं करता है। अगला सवाल है, इसमें क्या बोला है कि मांसपेशियों में कमजोरी और लाल रक्त कोशिकाओं की नाजुकता में वृद्धि खालिस्तान के कारण होती है। तो ये किसके कारण होती है? तो 37 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स विटामिन ई के कारण। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि the region of Xinjiang which was in news recently is a part of which country. तो देखो जिनजियांग जो है ना ये किसका प्रोविंस है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स चाइना का। तो China is the right answer. अगला सवाल है, which social media platform has received approval from the National Payment Corporation of India to enter UPI market. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 39 का, ये हो जाएगा फ्रेंड्स व्हाट्सअप। आप लोगों ने देखा होगा व्हाट्सअप पे भी यूपीआई का ऑप्शन आजकल देखने को मिल जाता है। अगला सवाल है, इसमें बोला है who is the current chairperson of National Commission for Backward Classes. तो देखो बैकवर्ड क्लासेस के चेयरपर्सन अभी करंट में कौन है? तो इनका नाम है भगवान लाल साहनी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 41 में, which of the following saints has written Bhagatmal. तो भगतमल जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो गुरु नाभादास के द्वारा ये लिखा गया है। तो गुरु नाभादास के द्वारा जो है भगतमल को लिखा गया है, यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 42, इसमें पूछा है friends in which of the following district Rahas fair जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो राहस फेयर जो है ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है? तो 42 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स सागर में। तो Sagar is the right answer. अगला है Asirgarh hills are situated between which of the following ranges. तो देखो असीरगढ़ की जो पहाड़ियाँ है ये कहाँ पर सिचुएटेड है ये हमको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वेस्टर्न सतपुड़ा रेंज में। कहाँ पर? वेस्टर्न सतपुड़ा रेंज में। अगला है हिमालय में पीर पंजाल पर्वतमाला किसका एक हिस्सा है? तो ये किसका एक हिस्सा देखने को मिलता है? तो ये लेसर हिमालय का। ठीक है, तो लेसर हिमालय का ये एक पार्ट देखने को मिल जाता है। हिमालयाज को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, है ना, उसमें से एक पार्ट है लेसर हिमालय। अगला है कि जबलपुर में उच्च न्यायालय की इमारत को निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश वास्तुकार के द्वारा डिज़ाइन किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हेनरी इरविन के द्वारा जो है ना इस बिल्डिंग को डिज़ाइन किया गया था।
अगला सवाल है which of the following fundamental right is not available to foreign citizen. तो देखो फॉरेन सिटीजन को जो है कौन सा फंडामेंटल राइट अवेलेबल नहीं है, तो सही आंसर हो जाएगा right to freedom of expression. अगला सवाल हम देखते हैं, इसमें बोला है which is the second largest part of our body. ठीक है, तो मतलब जो ह्यूमन बॉडी है उसका सबसे सेकंड लार्जेस्ट पार्ट जो है वो कौन सा देखने को मिलता है, तो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स लीवर। ठीक है, अगला सवाल है recently in which of the following state Nuakhai agricultural festival was celebrated. जो नुआखाई फेस्टिवल है ना, ये भारत के किस राज्य में सेलिब्रेट अभी किया गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ओडिशा में। तो ओडिशा में जो है ना नुआखाई फेस्टिवल को अभी रिसेंटली सेलिब्रेट किया गया है। अगला सवाल है who is the inventor of A I. A I का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो इसका इन्वेंटर कौन है, तो John McCarthy is the inventor of artificial intelligence. अगला सवाल है which of the following is not true with regard to NITI Aayog. तो देखो नीति आयोग से रिलेटेड कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है, ये हमें बताना है। तो देखो क्या दिया है, it has the power to allocate funds, ये स्टेटमेंट जो है गलत है और यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखो जो फंड्स होता है ना उसको एलोकेट करने का काम होता है फाइनेंस मिनिस्ट्री के पास में। अगला सवाल है, इसमें बोला है which of the following Portuguese viceroy in India introduced blue water policy. तो देखो ब्लू वाटर पॉलिसी जो है पुर्तगाली वाइसराय जो है उन्होंने इंट्रोड्यूस करी थी, तो उनका नाम हमको बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स फ्रांसिस डी अल्मेडा। ठीक है, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा। अगला सवाल है ट्रीटी ऑफ राजपुर घाट जो है वो कब साइन की गई थी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1805 में। तो बावन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अठारह सौ पाँच अठारह सौ पाँच में जो है वो राजपुर घाट की ट्रीटी को साइन किया गया था। अगला सवाल है the estuary found by the sediment brought by the river Narmada are locally known by which of the following name. तो इसे क्या कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बाग बेड्स। क्या कहा जाता है, बाग बेड। अगला है at which of the following towns the Alaknanda and Bhagirathi combines to form river Ganga. तो देखो अलकनंदा और भागीरथी जहाँ मिलते हैं ना उस एरिया का नाम बताना है हमको, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, देवप्रयाग। तो देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी आपस में मिलते हैं, उसके बाद इसका जो नाम है ना वो गंगा हो जाता है। फिर दिया है वर्ष 2001 से 2011 के बीच मध्य प्रदेश की शहरी जनसंख्या में कितनी वृद्धि हुई है। तो देखो शहरी जनसंख्या जो है ना इसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स 2.1% की वृद्धि देखने को मिली है। अगला सवाल है भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग मतलब इम्पीचमेंट की जो प्रोसेस है वो चलाई जा सकती है, तो आर्टिकल 61 में ये प्रोसेस को दिया गया है। ठीक है, अगला सवाल है which of the following mineral is essential for the controlling heart beat. तो हार्ट बीट को जो है वो कंट्रोल करने के लिए कौन सा एलिमेंट जो है वो इंपॉर्टेंट होता है, तो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स 57 का हमारा डी, आयोडीन। तो iodine is the right answer. अगला सवाल है हाल हाल ही में रामसर का दर्जा प्राप्त करने वाला सिरपुर तालाब जो है वो कौन से ज़िले में स्थित है, तो सिरपुर तालाब जो है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो फ्रेंड्स 58 का सही आंसर हो जाएगा हमारा डी, है ना। तो सिरपुर तालाब ये आपको इंदौर में देखने को मिलेगा। यहाँ पे देवास, उज्जैन और धार ऑप्शन दे रखे हैं, तो ये स्टेटमेंट हमारा जो है यहाँ पे दिया नहीं है, तो Indore is the right answer, none of these यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चार रामसर साइट आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलती है, आप लोगों ने करंट अफेयर्स में देखा ही होगा। वर्ष 2002 में जो है भोज वेटलैंड बनाई गई थी, जो कि मध्य प्रदेश की पहली वेटलैंड साइट है। उसके बाद साख्य सागर जो कि आपको शिवपुरी में देखने को मिलती है, उसे वर्ष 2022 में वेटलैंड का दर्जा दिया गया है। उसके बाद यशवंत सागर जो कि आपको इंदौर में देखने को मिलेगी, और साथ ही साथ जो है सिरपुर तालाब जो कि इंदौर में ही है। तो इन चार चीज़ों को, मतलब चार जगहों को जो है वेटलैंड साइट का दर्जा दे दिया गया है। अगला सवाल है, इसमें बोला है फ्रेंड्स कि a computer on internet is uniquely identified by. तो देखो किस तरह से इनको आइडेंटिफाई किया जाता है, तो सही आंसर हो जाएगा इनके आईपी एड्रेस के द्वारा। आईपी एड्रेस का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस, ठीक है। तो हर एक कंप्यूटर का अपना आईटी आईपी एड्रेस होता है। अगला है वो was the first central vigilance commissioner of India. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, तो सही आंसर हो जाएगा एन एस राव, मतलब नित्तूर श्रीनिवास राव जो है ये हमारे पहले सीवीसी थे, मतलब central vigilance commissioner. Central vigilance commission जो है वो कब बनाया गया था? वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में। अगला सवाल है, जेब उन निसा जो है was the eldest daughter of which of the following Mughal king. तो इसका सही आंसर हो जाएगा friends D, none of these. अगला सवाल हम देखते हैं, अच्छा आप लोग बताइएगा कि ये किसकी जो है बेटी हुआ करती थी। अगला सवाल है, बोला है कि the Malabar Hill murder trial of 1925 is associated with which of the following ruler of Madhya Pradesh. तो 1925 का मालाबार हिल हत्याकांड निम्नलिखित में से किस शासक से संबंधित है, ये हमको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तुकोजी राव होलकर से ये संबंधित है। अगला सवाल है, हाल ही में चीतों के एक समूह को भारत में लाया गया है, इन चीतों को किस देश से लाया गया है? तो देखो आंसर हो जाएगा इसका नामीबिया। तो नामीबिया से जो है ना हमने आठ चीते मंगवाए हैं, और साथ ही साथ जो है हमने साउथ अफ्रीका से भी बारह चीतों को मंगवाया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो टोटल जो है ना प्रोजेक्ट चीता हमने मध्य प्रदेश में स्टार्ट किया है। सत्रह सितंबर दो हज़ार बाईस को जो है हमने इसकी शुरुआत करी है। सत्रह सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी बर्थडे आता है और उसी दिन जो है इसे मध्य प्रदेश में शुरू किया गया। और कूनो पालपुर नेशनल पार्क जो है वहाँ पर चीतों को ट्रांसलोकेट किया जा रहा है अफ्रीकन कंटिनेंट से। अगला सवाल जो है इसमें पूछा है which one of the following is not a biosphere reserve. तो देखो कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है ये हमको बताना है। तो 64 जो है इसमें gulf of Mannar biosphere reserve है, नीलगिरी भी है, सुंदरबन भी है, बट काजीरंगा नेशनल पार्क है, ना कि बायोस्फीयर रिजर्व। अगला सवाल दिया है in which year the state economic crime investigation bureau was formed in Bhopal. तो ये कब फॉर्म किया गया है? तो 65 जो है इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये हो जाएगा 1976 में। अगला दिया है यदि राष्ट्रपति इस्तीफा देना चाहता है तो वह अपना त्यागपत्र जो है वो किसे संबोधित करेगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वाइस प्रेसिडेंट को, है ना। अगला सवाल देखते हैं, इसमें क्या दिया है कि खालिस्तान भारत में बेचे जाने वाले सभी प्रसंस्कृत फलों के उत्पादों पर पाया जाने वाला एक अनिवार्य चिन्ह है जिसे पैक्ड फूड beverage, fruit jam, crush और स्क्वैश, अचार, निर्जलित फल उत्पाद और फलों के अर्क 2006 के खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम के अनुसार। तो इसमें जो है क्या देखने को मिलता है? तो 67 का हमारा सही आंसर हो जाएगा एफ पी ओ। क्या हो जाएगा? एफ पी ओ इसमें देखने को मिलता है। अगला सवाल है, इसमें बोला है recently which state has recently launch the Sampoorna Kayakalp Abhiyan. तो संपूर्ण कायाकल्प अभियान को लॉन्च करने वाला दो जो प्रदेश है उसका नाम है मध्य प्रदेश। ठीक है, तो संपूर्ण कायाकल्प कायाकल्प अभियान जो है ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। अच्छा बताइएगा ये किस चीज़ से रिलेटेड है। अगला सवाल है which device is needed at end user premise to connect to internet. तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड सी, मतलब मॉडेम का इस्तेमाल किया जाता है। अगला सवाल है, इसमें बोला है which of the following is not related to election commission. तो देखो इलेक्शन कमीशन से जो है वो कौन सा स्टेटमेंट संबंधित नहीं है ये हमको बताना है। To issue notification of election, तो इस ये इशू करता है नोटिफिकेशन इलेक्शन का। टू डिस्ट्रीब्यूट इलेक्शन सिंबल, ये भी स्टेटमेंट सही है। टू कंडक्ट इलेक्शन पीसफुली, ये भी स्टेटमेंट सही है। To settle the validity of elections, ये स्टेटमेंट गलत है। ये जो स्टेटमेंट है ना ये गलत इसलिए है क्योंकि जो डिस्प्यूट वगैरह अराइज होते हैं वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किए जाते हैं। अगला सवाल है वो among the following painted the famous Haripura posters at Haripura session of Indian National Congress at the request of Mahatma Gandhi. तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नंदलाल बोस। तो नंदलाल बोस जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी माने जाते हैं, इन्होंने जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन में भी आ, अपना जो है ना आ, कलाकारी वगैरह की है, है ना, चित्र वगैरह जो उसमें बनाए गए हैं वो इन्हीं के द्वारा बनाए गए हैं। यहाँ तक कि के बी सी कौन बनेगा करोड़पति में, इनसे रिलेटेड एक सवाल भी पूछा गया था एक करोड़ में। अगला सवाल है, क्या बोला है इसमें, रतलाम जिले में स्थित बिद्रोद तीर्थ तीर्थ जो है वह निम्नलिखित में से किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड 72 का हमारा ए, तो ये जैन धर्म से संबंधित है। अगला है कि कोयला मुख्य रूप से मध्य प्रदेश के निम्नलिखित रॉक सिस्टम में से पाया जाता है, मतलब किस में पाया जाता है ये हमको बताना है। तो 73 का हमारा सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स गोंडवाना रॉक सिस्टम में ये पाया जाता है। अगला सवाल दिया है what is the major cause of October heat. तो अक्टूबर हीट का जो मेजर कॉज है वो क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा high temperature associated with high humidity. अगला सवाल है, इसमें बोला है कि ट्रांसजेंडर व्यक्ति अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019 के अनुसार एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति ट्रांसजेंडर व्यक्ति प्रमाण पत्र के लिए निम्नलिखित में से किसे आवेदन कर सकता है? तो किसे आवेदन करेगा? तो आंसर हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को। अगला है कि to whom is the council of minister responsible. तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स पार्लियामेंट के लिए। ठीक है, तो ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे? पार्लियामेंट के लिए, संसद के लिए। संसद I think इसमें नहीं होना चाहिए, Lok Sabha is the correct answer होना चाहिए, है ना। तो लोकसभा जो है यहाँ पे आएगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो collectively responsible to the Lok Sabha.
अगला सवाल जो है वो हम देखते हैं, इसमें बोला है कि पगमार्क टेक्निक जो है वो किसके लिए इस्तेमाल की जाती है। तो देखो पगमार्क टेक्निक जो है ना, इसमें आ, क्या किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा for estimating the population of different wild animals. मतलब क्या होता है कि कोई जानवर है उसकी कैलकुलेशन करना है तो किस तरह से करेंगे, तो उसके पैरों के चिन्हों को देखते हैं और उस उस हिसाब से जो है ना उनकी कैलकुलेशन की जाती है। अगला सवाल है कि लिज ट्रस हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री चुनी गई है। तो देखो लिज ट्रस जो है ये कहाँ की प्रधानमंत्री चुनी गई थी, तो 78 का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ब्रिटेन। ठीक है, उसके बाद जो है ये चेंज भी हो चुकी है और अभी जो है ऋषि सुनाक वहाँ के ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बन चुके हैं। अगला सवाल दिया है which of the following operating system is used on mobile phones. तो देखो इसमें एंड्रॉयड सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है, 79 का सही आंसर हो जाएगा एंड्रॉयड। अच्छा बताइएगा कि एंड्रॉयड सिस्टम जो है ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है। अगला दिया है headquarter of Madhya Pradesh state labour migration commission located at, तो कहाँ पर लोकेटेड है ये, तो 80 का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स भोपाल में। तो Madhya Pradesh state labour migration commission is located at Bhopal. अगला दिया है, बोला है मौर्य साम्राज्य में पिंडकार और प्रणय जो है वो क्या थे। तो पिंडकार और प्रणय जो है ना ये टैक्सेस और गिफ्ट कलेक्शन हुआ करते थे, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला दिया है on the occasion of Diwali which of the following tribe perform the Gusari and Dandari dance. तो देखो गुसरी और डंडारी डांस जो है ये कौन परफॉर्म करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स गोंड जनजाति। अगला सवाल हम देखते हैं क्या बोला है 83 में, एक मिनट इसे थोड़ा हम ऊपर कर लेते हैं। बोला है इसमें केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा हाल ही में भारत के पहले ई अपशिष्ट क्लिनिक के उद्घाटन के आलोक में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो देख लेते हैं the facility was set up in Madhya Pradesh, ये स्टेटमेंट सही है क्या, तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही है। उसके बाद जो है it has provision to collect electronic waste from door to door, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो both one and two are the correct answer. अगला सवाल देखते हैं in which of the following continent the equator does not pass through. तो देखो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसे तो आप लोग रट्टा मार लीजिए। एक तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से कौन कौन सी कंट्रीज़ जो है वो पास होती है, ये इक्वेटर हो गया, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इन सारी चीज़ों को आपको थोड़ा सा याद तो होना ही चाहिए जियोग्राफिकली। तो इसमें जो है ना हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा 84 में ये हो जाएगा डी, यूरोप। तो यूरोप से जो है इक्वेटर नहीं गुजरता और ये तो बहुत ही इजी है। ठीक है, साउथ अमेरिका से गुजरता है, एशिया से भी गुजरता है, अफ्रीका से भी ये गुजरता है, बट यूरोप से नहीं गुजरता। अगला सवाल हम देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बोला है there is no limit to power of There is no limit to the power of the parliament to amend the constitution. तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो देखो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, ठीक है। Only the president can decide whether any matter forms a part of the basic structure of the constitution, ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हो जाएंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा डी। फिर क्या दिया है, which functionary can be invited to give his opinion in the parliament. तो इसका सही आंसर हो जाएगा 86 का ए, हाँ। तो अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया, जिन्हें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करते हैं, आर्टिकल 76 में जो है अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया का वर्णन किया गया है। अगला सवाल है, which bacteria is responsible for the formation of curd. तो देखो कर्ड के फॉर्मेशन के लिए कौन सा बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है, तो सही आंसर हो जाएगा लैक्टोबैसिलस। तो lactobacillus bacteria is responsible for the formation of dahi, दही मतलब कर्ड। अगला सवाल है, which district of Madhya Pradesh has become country's first Har Ghar Jal certified district. ये स्टेटमेंट मतलब ये क्वेश्चन भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसका सही आंसर हो जाएगा बुरहानपुर। तो हर घर जल सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट जो है बुरहानपुर बन चुका है। अगला सवाल है कि the collection of links throughout the internet create an interconnected network called. तो इसे क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है ऑल ऑफ the above, मतलब वर्ल्ड वाइड वेब भी कहा जाता है, वेब भी कहा जाता है, वाइड एरिया वेब भी कहा जाता है इसे। अगला सवाल है, इसमें बोला है कि निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल नहीं रहे हैं। तो देखो कौन नहीं रहे हैं, तो जस्टिस एन डी ओझा रहे हैं, है ना, पी एन दीक्षित भी रहे हैं, उसके बाद जो है जी पी सिंह भी रहे, बट जी डी दीक्षित नहीं रहे हैं। और ये क्वेश्चन mppsc में पूछा भी जा चुका है। अगला सवाल है, the battle of Amber was a part of which of the following war. तो ये किसका पार्ट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेकंड कर्नाटिक वार का, दूसरा कर्नाटक युद्ध का ये पार्ट है। अगला सवाल है, the Sohawa massacre took place in the Satna district on which date. तो देखो ये कौन सी डेट पे हुआ है, तो सही आंसर हो जाएगा 10 जुलाई 1938 को जो है सोहावल की घटना हुई थी सतना डिस्ट्रिक्ट में। अगला सवाल है, बोला है मध्य प्रदेश गोपालन एवं संवर्धन बोर्ड का गठन ये कब किया गया है। तो देखो ये कब किया गया है, तो सही आंसर हो जाएगा 19 अक्टूबर 2004 को इसका गठन किया गया है। अगला सवाल है, according to the 2011 census which of the following is the second most densely populated state of India. तो देखो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा वेस्ट बंगाल। तो West Bengal is the right answer. अगला सवाल है, where was the first cement factory established in Madhya Pradesh in the year 1922। तो देखो ये बाणमोर मुरैना में जो है ना सबसे पहली फैक्ट्री को इस्टेब्लिश किया गया था और ये सवाल काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, है ना, क्योंकि देखो सीमेंट के प्रोडक्शन में मध्य प्रदेश की जो है फर्स्ट रैंक भी आती है, कई सारे पैरामीटर्स में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। अगला सवाल है, the council of minister of India union is collectively responsible to the Lok Sabha. तो इसका सही आंसर हो जाएगा 96 का हमारा डी। ठीक है, एक क्वेश्चन जो है ना मैंने स्टार्टिंग में आपको और बताया था, तो ये लोकसभा वाला क्वेश्चन उसको थोड़ा सा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, which of the following responsible for the global warming. तो देखो ग्लोबल वार्मिंग के लिए क्या क्या रिस्पॉन्सिबल है, तो मैथेन रिस्पॉन्सिबल है, वाटर वेपर भी रिस्पॉन्सिबल है और सी ओ टू भी रिस्पॉन्सिबल है। तो all of the above is the correct answer.
अगला सवाल दिया है आईएनएस विक्रांत से रिलेटेड इसमें सवाल पूछा गया है। हाल ही में भारतीय नौसेना में शामिल किए गए विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखो इसमें बोला है इसे कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है, स्टेटमेंट सही है। वाहक पर 76% जो है अधिक सामग्री और उपकरण स्वदेशी है, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो option C is the right answer, both the statement are correct. अगला सवाल है what difference does fifth generation computer have from the generation other generation computer. तो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में अन्य पीढ़ी के कंप्यूटरों से क्या अंतर है? तो देखो इसमें क्या अंतर देखने को मिलता है, तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट देखने को मिलती है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भी देखने को मिलती है, साइंटिफिक कोड देखने को मिलता है। तो all of the above is the correct answer हो जाएगा। मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे का उद्देश्य जो है वो क्या था? तो इसका क्या उद्देश्य था भैया, जो ह्यूमन राइट्स है उनको प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्ट करे, फिर जो सेंट्रल लेवल है उस पर एक सेंट्रल ह्यूमन राइट कमीशन बनाया जाए जिसे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन कहा गया, फिर उसके बाद स्टेट लेवल पे भी ह्यूमन राइट कमीशन का गठन किया जाए। तो इस हिसाब से ऑल ऑफ the above हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने जो है यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी को पीडीएफ Telegram channel पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा।